चैप्टर नाइनटीन, रस, सेंटिमेंट। रस क्या है? रस का शाब्दिक अर्थ है आनंद। काव्य को पढ़ने या सुनने से जिस आनंद की अनुभूति होती है, उसे रस कहा जाता है। पाठक या श्रोता के हृदय में स्थित स्थायी भाव की विभा, विभावधि से संयुक्त होकर रस रूप में परिणत हो जाता है। रस को काव्य की आत्मा, प्राण तत्व माना जाता है। रस के अव्यय अंग, रस के चार अव्यय हैं। अंग हैं स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव व संचारी व्यभिचारी भाव। स्थायी भाव, स्थायी भाव का मतलब है प्रधान भाव। प्रधान भाव वही हो सकता है जो रस की अवस्था तक पहुंचता है। काव्य या नाटक में एक स्थायी भाव शुरू से आखिर तक होता है। स्थायी भावों की संख्या नौ मानी गई है। स्थायी भाव की रस का आधार है। एक रस के मूल में एक स्थायी भाव रहता है, अतएव रसों की संख्या भी नौ है, जिन्हें नवरस कहा जाता है। मूलतः नवरस ही माने जाते हैं। बाद के आचार्यों ने दो और भाव, वात्सल्य और भगवत विषयक रति को स्थायी भाव की मान्यता दी है। इस प्रकार स्थायी भावों की संख्या ग्यारह तक पहुंच जाती है और तदनुरूप रसों की संख्या भी ग्यारह तक पहुंच जाती है। विभाव, स्थायी भावों के उद्बोधक कारण को विभाव कहते हैं। विभाव दो प्रकार के होते हैं, आलंबन विभाव व उद्दीपन विभाव। आलंबन विभाव, जिसका आलंबन या सहारा पाकर स्थायी भाव जगते हैं, आलंबन विभाव कहलाते हैं, जैसे नायक, नायिका। आलंबन विभाव के दो पक्ष होते हैं, आश्रय आलंबन तथा जिसके प्रति या जिसके कारण मन में भाव जगे वह विषयालंबन भाव कहलाते हैं। उदाहरण, यदि राम ने, राम के मन में सीता के प्रति रति का भाव जगता है तो राम आश्रय होंगे और सीता विषय। उद्दीपन विभाव, जिन वस्तुओं या परिस्थितियों को देखकर स्थायी भाव उद्दीप्त होने लगता है, उद्दीपन विभाव कहलाता है। जैसे चांदनी, कोकिला, कूजन, एकांत स्थल, रमणीक उद्यान, नायक या नायिका की शारीरिक चेष्टाएं आदि। अनुभाव, मनोगत भाव को व्यक्त करने वाले शरीर विकार अनुभाव कहलाते हैं। अनुभाव की संख्या आठ मानी गई है। स्तंभ, स्वेद, रोमांच, स्वंग, स्वरभंग, कंप, विवर्णता, रंगहीनता, अश्रु, प्रलय, संज्ञाहीनता, निश्चेष्टता।
चौथा, संहार, संचारी व्यभिचारी भाव। मन में संचरण करने वाले, आने जाने वाले भावों को संचारी या व्यभिचारी भाव कहते हैं। संचारी भावों की कुल संख्या तैतीस मानी गई है। हर्ष, विषाद, त्रास, भयव्यग्र, लज्जा, ब्रीडा, ग्लानि, चिंता, शंका, असूया, ये दूसरे उत्कर्ष के प्रति असहिष्णुता, अमर्ष मतलब विरोधी का उपकार करने की अक्षमता से उत्पन्न दुख, मोह, उत्सुकता, चपलता, गर्व, उग्रता, दीनता, आवेग, जड़ता, निर्वेद मतलब अपने को कोसना या धिक्कारना, धृति, इच्छाओं की पूर्ति, चित्त की चंचलता का भाव, मति, विबोध मतलब चैतन्य लाभ, वितर्क, श्रम, आलस्य, निद्रा, स्वप्न, स्मृति, मद, उन्माद, अवहिस्था, हर्ष आदि भावों का छुपाना, अपस्मार, मूर्छा, व्याधि, रोग, मरण। रस के प्रकार। रस है श्रृंगार रस, स्थायी भाव है रति, प्रेम, संयोग श्रृंगार, संभोग श्रृंगार। उदाहरण है बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे बोहनी हसे then कहे नटी जाए। किसमें बिहारी ने लिखा है। ये संयोग श्रृंगार है, संभोग श्रृंगार। दूसरा है वियोग श्रृंगार, इसको हम विप्रलंब श्रृंगार भी कहते हैं। उदाहरण है कि निशिदिन बरसत नयन हमारे, सदा रहित पावस ऋतु, हम पे जब ते श्याम सिधारे। ये सूरदास की रचना है। दूसरा है हास्य रस, स्थायी भाव है हास। कि तंबुरा ले मंच पर बैठे प्रेम प्रताप, साज मिले पंद्रह मिनट घंटा भर अलाप। कि घंटा भर अलाप राग में मारा गोता, धीरे धीरे खिसक चुके थे सारे श्रोता। काका हाथरसी की रचना है। तीसरा करुण रस, स्थायी भाव शोक। उदाहरण है कि शोक विकुल सब रोवही रानी, रुपु सिलु बलु तेज बखानी, करही विलाप अनेक प्रकारा, परही भूमि तल बारही बारा। तुलसीदास की रचना है। चौथा वीर रस, उत्साह के लिए कि वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ हो कि सिंह की दहाड़ हो, तुम कभी रुको नहीं, तुम कभी झुको नहीं। द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी की रचना। पांचवा रौद्रस, क्रोध।
स्थायी भाव है। उदाहरण है, श्री कृष्ण के सुन वचन अर्जुन शोप से जलने लगे। सब शील अपना भूल कर करतल युगम मलने लगे। सारे दे, संसार देखे अब हमारे शत्रुरण में मृत पड़े। करते हुए यह घोषणा वे हो गए उठ कर खड़े। मैथिली शरण गुप्त की रचना है। भयानक रस छठी है। भय, स्थायी भाव। उधर गरजती सिंधु लहरिया, कुटिल काल के जालों सी चली आ रही फेन उगलती, फन फैलाए व्यालों सी। जयशंकर प्रसाद की रचना है। सातवां है विभत्स रस जुगुत्सा और घृणा स्थायी भाव। कि सिर पर बैठियो काग, आँख दो खात निकारत, चीख जिबई स्यार अति आनंद उर्धारत, गीत जाधि को खोदी खोदी के मांस उपारत, स्वान आंगुरिन काटि काटि के खात विदारत। भारतीय की रचना है। अगली है अद्भुत रस भाव है विस्मय आश्चर्य कि अखिल भुवन अचर अचर सब, हरिमुख में लखी मातु, चकित भई गद गद वचन, विकसित द्रव पुलकातु। सेनापति की रचना है। नवा है शांत रस, सम निर्वेद, वैराग्य, वीतराग्य। के मन रे तन कागत का पुतला, लागे बूंद बिनसी जाए छिन में, गर्व करे क्या इतना। ये कबीर की रचना है। वत्सल्य रस, रस वात्सल्य रति के लिए कि किलकत कान घुटरुवन आवत, मणिमय कनक नंद के आँगन बिंब पकिरेव घावत। सूरदास की रचना। ग्यारहवा भक्तिरस स्थायी भाव, भगवत विषयक या रति अनुराग। राम जपू राम जपू राम जपू बावरे, घोर भव नीर निधि नाम निज नावरे। रचना है तुलसीदास की। नोट, श्रृंगार रस को रसराज या रसपति कहा जाता है। सेकंड, नाटक में आठ ही रस माने जाते हैं क्योंकि वहाँ शांत को रस में नहीं गिना जाता। भरत मुनि ने रसों की संख्या आठ माना है। तीसरा, श्रृंगार रस को व्यापक दायरे में वत्सल्य रस व भक्ति रस आते हैं, इसलिए रसों की संख्या नौ ही मानी जा मानना ज़्यादा उपयुक्त है।
रस संबंधी विविध तथ्य। सर्वप्रथम आचार्य भरत मुनि फ़र्स्ट ली सदी में अपने ग्रंथ नाट्य शास्त्र में रस का विवेचन किया। उन्हें रस संप्रदाय का प्रवर्तक माना जाता है। भरत मुनि के कुछ प्रमुख सूत्र, विभानुभाव व्यभिचारिणी संयोग गाद रस निष्पत्ति के विभाग, अनुभाग, व्यभिचारी मतलब संचारी के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। नाना भावोपगमाद रस निष्पत्ति के नाना भावोपहिता अपि स्थायियोनो भाव रसत्वमात्वंती मतलब नाना मतलब अनेक भावों के उपगम मतलब निकट आने या मिलने से रस की जो निष्पत्ति होती है, नाना मतलब अनेक भावों से युक्त स्थायी भाव रस अवस्था को प्राप्त होते हैं। तीसरा, कि विभावानुभाव व्यभिचारी परिव्रत स्थायी भावो रस नाम लभ, लभते नरेंद्रवत। कि विभाव, अनुभाव व्यभिचारी से घिरे रहने वाले स्थायी भावों की स्थिति राजा के समान है। दूसरे शब्दों में विभाव, अनुभाव व व्यभिचारी संचारी भावों को परिधीय स्थिति और स्थायी भावों को केंद्रीय स्थिति प्राप्त है। रस संप्रदाय के प्रतिष्ठापक आचार्य मम्मट ग्यारहवीं सदी ने काव्यानंद को ब्रह्मानंद सरोहर, ब्रह्मानंद योगी द्वारा अनुभूत आनंद कहा है कि वस्तुतः रस के संबंध में ब्रह्मानंद की कल्पना का मूल स्रोत तेरह तैत्तिरीय उपनिषद है, जिसमें कहा गया है, रसो वे सह, आनंद ही ब्रह्म है। रस संप्रदाय के एक अन्य आचार्य आचार्य विश्वनाथ फोर्टीनवीं सदी ने रस को काव्य की कसौटी माना है। उनका कथन है कि वाक्य रस, रसात्मक काव्य, रसात्मक वाक्य ही काव्य है। हिंदी में रसवादी आलोचक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नागेंद्र आदि। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने संस्कृत के रसवादी आचार्यों की तरह रस को अलौकिक न मानकर लौकिक माना है और उसकी लौकिक व्याख्या की है। वे रस की स्थिति को हृदय की मुक्ति, मुक्तावस्था के रूप में मानते हैं। उनके शब्द हैं, लोक हृदय में व्यक्ति हृदय के लीन होने की दशा का नाम रस दशा है।